जब मोदी जी को देश की, देश को मोदी जी की ज़रूरत थी, मैंने मोदी जी का काम किया।
हम्म। हम्म।
जब यूपी में योगी जी की ज़रूरत थी, मैंने उनके लिए काम किया। आज हरियाणा को कांग्रेस की ज़रूरत है, आज मैं कांग्रेस के लिए काम कर रहा हूँ।
तो ये ज़रूरत किस तरह से महसूस हुई, क्योंकि आप तो मोदी के बड़े भक्त, अनन्य भक्त, बड़े भक्त, इस तरह से बोलते थे खुद को।
बस एक ही लड़ाई थी, MANOHAR LAL जी चाहते थे कि मैं मोदी भक्त ना लिखकर मनोहर भक्त लिखूं, और मैं तो ये गाना पहले जैसे पॉलिटिकल गाने गाता था, अच्छे दिन आने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
अभी मैंने गाना गाया राधे राधे नाम से ही अच्छे दिन आएंगे। भाई पॉलिटिशियन के नाम से कभी अच्छे दिन नहीं आने वाले।
हम्म, तो बड़ी नाराज़गी है बीजेपी नेताओं से।
उसके बाद कई बार इन्होंने एक बार क्योड़ के ऊपर मेरे पे हमला करने की कोशिश करी, कई बार मैं सवेरे सवेरे सैर करने जाता हूँ, धमकियाँ देने का काम किया।
कौन सी जेल में और क्यों?
कैथल जेल में रह के आया। Khattar साहब ने पुराना एक केस उठाया जो ख़त्म हो चुका था, चार बार कैंसिल हो चुका था, उसके अंदर धाराएं जोड़ जोड़ के मेरे को अंदर डाल दिया।
हम्म। राम राम, नमस्कार। ये बातचीत बड़ी दिलचस्प होने वाली है क्योंकि बातचीत बेहद दिलचस्प इंसान के साथ हम कर रहे हैं। उनका नाम है ROCKY MITTAL साहब। अब आप इनको कई दिन पहले तक देखते होंगे या फिर मैं कहूँ कि साल पहले तक आप देखते होंगे, अब नरेंद्र मोदी का फ़ैन, नरेंद्र मोदी का भक्त, इस तरह के टाइटल के साथ बीजेपी के गाने बनाते हुए। लेकिन साहब हम कहें कि अभी फ़िलहाल जो है वो हमें कांग्रेस के गीत गाते नजर आ सकते हैं, क्योंकि हम ये कहें कि अब कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं।
नहीं, मैंने उनको समर्थन दिया है, तो शामिल कहीं नहीं हुआ।
हम्म।
मैं पहले भी बीजेपी में भी नहीं था, तो मैं मोदी जी का एक फ़ैन था, मोदी जी का भक्त था, उनका काम करता था।
अच्छा। हम्म।
पार्टियों से तो मेरा शुरू से कोई ताल्लुकात नहीं रहा, लेकिन जो अच्छा लगता है, जब मोदी जी को देश की, देश को मोदी जी की ज़रूरत थी, मैंने मोदी जी का काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब यूपी में योगी जी की ज़रूरत थी, मैंने उनके लिए काम किया। आज हरियाणा को कांग्रेस की ज़रूरत है, आज मैं कांग्रेस के लिए काम कर रहा हूँ।
हम्म। तो ये, तो ये ज़रूरत किस तरह से महसूस हुई, क्योंकि आप तो मोदी के बड़े भक्त, अनन्य भक्त, बड़े भक्त, इस तरह से बोलते थे खुद को।
नहीं, बोलता था वो एक अलग मैटर है, लेकिन जब कोई भी काम नहीं होगा, मैंने चौदह साल तक मोदी जी के लिए, योगी जी के लिए काम किया, बीजेपी के लिए काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो चौदह साल की तपस्या का फल मुझे क्या मिला? जेल, मुकदमे, चार चार मुकदमे ठोक दिए गए।
हम्म। ये किस चीज़ के, किस कारण से मुकदमे ठोके?
बस एक ही लड़ाई थी, MANOHAR LAL जी चाहते थे कि मैं मोदी भक्त ना लिखकर मनोहर भक्त लिखूं, और ये मुझे मंजूर नहीं था।
हम्म। हम्म। तो मनो, मनोहर साहब ही तो मित्र रहे ना नरेंद्र मोदी के।
मित्र है, लेकिन मैं स-, हर एक इंसान का तो भक्त नहीं बन सकता ना। कल को कोई भी पार्टी, मान लो मैं किसी पार्टी को ज्वाइन भी कर लेता हूँ, भाई मोदी भक्त लिख दिया लिख दिया, इसके बाद किसी का भक्त नहीं बन सकते, फिर तो भगवान के भक्त है।
हम्म। हम्म।
और अब मुझे इतनी अकल जरूर आ गई है कि एक इंसान कभी भगवान नहीं बन सकता, भगवान भगवान होता है, भक्त तो हमेशा भगवान का ही बनना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और मैं तो अभी ये गाना पहले जैसे पॉलिटिकल गाने गाता था, अच्छे दिन आने वाले हैं, अभी मैंने गाना गाया राधे राधे नाम से ही अच्छे दिन आएंगे।
हम्म।
भाई पॉलिटिशियन के नाम से कभी अच्छे दिन नहीं आने वाले, परमात्मा का नाम लोगे तभी अच्छे दिन आएंगे। और जितना चौदह साल तक मैंने इनके लिए काम किया पूरे देश में तन मन धन से, चौदह साल यदि मैं किसी देवता की पूजा कर लेता ना, वही पत्थर में से प्रकट हो जाता, लेकिन ये प्रकट नहीं हुआ।
हम्म, तो बड़ी नाराज़गी है बीजेपी नेताओं से।
देखो, ये जन्माष्टमी क्यों मनाई जाती है?
कृष्ण भगवान के जन्म पे। जन्म कहाँ हुआ था? जेल में। कंस ने जेल में डाल रखा था। मुझे भी तो इन लोगों ने एक कंस का ही काम किया ना, मेरे को जेल में डाला। ऐसे ऐसे जो अपनों को कौन है, अपने बच्चों को नागी नहीं खाती है, कोई दूसरा जानवर नहीं खाता।
ऐसा ऐसा क्या हुआ था? सब ठीक चल रहा था, BJP के मंचों पे जा रहे थे, आपके गीत गाने सब लोग देख तो रहे थे, क्या क्या?
Khattar साहब को मेरी पब्लिसिटी पसंद नहीं थी। वो बुला के एक ही बात बोलता था कि भैया आपकी अखबारों में फोटो नहीं आनी चाहिए, आपकी वीडियो में फोटो नहीं आनी चाहिए। ऐसा कैसे हो सकता है कि बिना किसी हीरो के, बिना स्टार के आप फिल्म बना दोगे? फिर बार बार मैंने बोला कि जी जितना पैसा खर्च हो रहा है आपके यहाँ पे, पंद्रह सौ करोड़ करोड़ रुपया खर्च हो गया, ये कम पाँच सौ करोड़ में हो सकता था। एक हज़ार करोड़ के एक हज़ार स्कूल हरियाणा में मॉडर्न बनाए जा सकते थे। लेकिन उन्होंने बोला कि नहीं, अधिकारियों के खिलाफ नहीं बोलना। कहा तो उनकी छुट्टी होनी चाहिए थी, कहा मेरी छुट्टी हो गई।
हम्म। अच्छा, आपने उस समय मुद्दा उठाया था कि विज्ञापन पे ज्यादा खर्च किया गया है।
देखो, मैं तो एक ही बात बोलता हूँ, मैं हमेशा हरियाणा के हितों में काम किया है और BJP के लिए मैं एक ऐसा गधा था, गधा होता ना, ऐसा गधा होता था, काम तो BJP के लिए करता था, चारा खाने बाहर जाता था। इनके लिए फ्री में काम किया, पूरे देश में काम किया, इनसे कभी चवन्नी नहीं ली, पैसा मैंने कांग्रेस वालों से भी नहीं लिया। मेरी एक इच्छा जाए, मैंने एक इच्छा थी कि जिन लोगों के खिलाफ मैंने दो सौ गीत गाए, जिन लोगों को मैंने बुरा भला कहा और उन लोगों ने मेरे कुछ नहीं कहा, जिन लोगों के लिए मैंने काम किया उन्होंने जेल में डालने का काम किया। इन्होंने मेरे को Gurgaon case, Kaithal case, Delhi case, कहाँ कहाँ केस नहीं किए, हर जगह केसों में उलझा के रखा। उसके बाद कई बार इन्होंने एक बार क्योड़ के ऊपर मेरे पे हमला करने की कोशिश करी, कई बार मैं सवेरे सवेरे सैर करने जाता हूँ, धमकियाँ देने का काम किया। इन्होंने एक बार थोड़ी सैकड़ों बार टॉर्चर किया, लेकिन जनता का मेरे साथ साथ था, परमात्मा मेरे साथ था।
आपके तो BJP के भीतर बहुत सारे नेता भी होंगे ना जो आपको जानते होंगे, उनके साथ मित्रता होगी, तो क्या किसी ने आपकी समस्या, आपकी शिकायतें नहीं सुनी?
Khattar ही सरकार है, Khattar ही संगठन है।
तो अब तो चले गए ना Khattar साहब, नायब सैनी आ गए।
ये कहने की बातें चलती उन्हीं की है, वही प्रदेश अध्यक्ष है, वही प्रभारी है, वही सीएम है। ये तो एक क्या बोलूँ मैं, ये तो बस जो वो बोल देंगे ना कि ऐसा होगा वैसा ही होगा। यदि वो बोल देंगे ऐसा नहीं करना तो नहीं करना। एक मीटिंग में मुद्दा उठा के ROCKY MITTAL का मान सम्मान करना चाहिए, तो उसी टाइम उनको धमका दिया। प्रदेश अध्यक्ष जो बने मेरे परम मित्र हैं, लेकिन मोहनलाल बड़ौली, उसको पूछो एक तारीख के बाद कभी ROCKY MITTAL से बात हुई?
मोहनलाल बड़ौली।
और बोलेगा कि नहीं हुई। पंद्रह अगस्त को उनका कॉल आया, वो जब लास्ट दिन था कि भाई मैं एक बार ट्राई करना चाहता हूँ। मैंने बोला ज़िंदगी भर ट्राई करते रहो, क्योंकि मैंने कोई पार्टी ज्वाइन नहीं कर रहा। लेकिन वो बेचारा क्या करे जब Khattar साहब उसको बोलेंगे कि नहीं ROCKY MITTAL से बात नहीं करनी। इनको तो इतना भी बोला कि ROCKY MITTAL से बात नहीं करनी है, बात करनी छोड़ देते हैं। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है। हमारे घर में एक फंक्शन था, ए, एक साल भी नहीं हुआ, इन्होंने फतवा जारी कर दिया कि ROCKY MITTAL के फंक्शन में कोई नहीं जाएगा। सच मालूम कोई भी BJP का कार्यकर्ता तक भी नहीं आया। बताओ मैं रह के करूँगा क्या, ना ये दुख के साथी ना सुख के साथी।
हम्म।
और फिर इसके बाद आपने कांग्रेस को समर्थन देने का ये कैसे सोचा? किसी नेता से प्रभावित होके, किससे प्रभावित हुए?
देखो, मैं, मेरी जन्मभूमि कैथल है, वह रणदीप सिंह सुरजेवाला जी हैं, उनको मैंने समर्थन दिया। मेरी कर्मभूमि पंचकुला है, यहाँ चंद्रमोहन जी हैं, मेरे मित्र हैं, मैंने उनका समर्थन दिया, क्योंकि पंचकुला की हालात को देखते हुए एक रोना आता है। आप भी थोड़ा सैर करके जाना, आपको टूटी हुई सड़कें मिलेंगी, बेचारी गौ माता गंदगी खाती हुई मिलेगी। आप बस स्टैंड का हाल देखो, आप पार्कों का हाल देखो, गंदगी देखो जगह जगह कितनी पड़ी है। तो इन चीज़ों से लगा कि नहीं, और कोई भी कार्य जो बड़े लेवल का होता है, एक भी काम दस साल में नहीं कर पाए। और जबकि जब चौधरी भजन लाल जी थे या उनके बेटे चंद्रमोहन जी थे, उन्होंने ही पूरे पंचकूला को डेवलप किया। मुझे लगा कि अब उनकी ज़रूरत है। ये तो जो बिल्डिंगें बनी थी, आप पांच सेक्टर की बिल्डिंगें देख लो, चार सेक्टर की बिल्डिंगें देख लो, दो सेक्टर की सरकारी बिल्डिंगें देख लो, जो इन्होंने बिल्डिंग बनाई थी ये उन पर पेंट भी नहीं करवा सके, लाइट बदलवाने की बात तो दूर की बात है।
करप्शन का भी आपने जिस समय जिक्र किया था, काफ़ी बवाल हुआ था। अब तो क्या, क्या पूरा मामला, क्या पूरे आप ये ये गिनवाएंगे?
इनको वो लोग पसंद हैं जो खुद भी खाएं और इनको खिलाएं। मुझे ना खाना पसंद था ना खिलाना पसंद था। वो सौदा, मैं सौदागर नहीं हूँ, मैं हरियाणा का हित के बारे में सोचता हूँ। मैं राजनीति में इसलिए नहीं आया कि अपना घर भरना है, मैं तो दाल रोटी खा लूँगा, मुझे नहीं शाही पनीर चाहिए।
आपने जितनी रैलियों में आपने गाने गाए, आप गए कहीं कहीं, तो क्या एक भी पैसा नहीं मिला?
मिला, मैंने मांगा ही नहीं।
नहीं मांगा।
मिला क्या बात, मैंने बोला ना कि मैं फरी का गधा था, गधा सामान ढोता रहता है और चारा बाहर चढ़ के आता, वो काम मेरा था। इन्होंने तो कभी चारा भी नहीं खिलाया।
तो फिर कैसे कमाई होती, घर कैसे चलता?
कोई भी ने, कोई भी नेता एक बात कहे तो मेरा घर में और काम होता है। हम ज्वाइंट फैमिली है, मेरे दो भाई हैं, दो बेटे हैं, वो सारा काम करते हैं, हम किसान भी हैं। इन्होंने तो पूछ लो कभी ROCKY MITTAL को बैठा के घर पे खाना भी खिलाया तुमने? सिर्फ यूज किया, यूज एंड थ्रो। और मैं तो खुद कहता था प्लीज यूज मी, इन्होंने खूब यूज किया और मुझे तो कोई दिक्कत नहीं थी, किया किया, लेकिन कम से कम मान सम्मान नहीं करना था तो जेल में डालने का कौन सा तरीका था।
कि, जेल रह के आए आप?
इक्कीस दिन जेल में रह के आया।
कौन सी जेल में और क्यों?
कैथल जेल में रह के आया। Khattar साहब ने पुराना एक केस उठाया जो खत्म हो चुका था, चार बार कैंसिल हो चुका था, उसके अंदर धाराएं जोड़ जोड़ के मेरे को अंदर डाल दिया।
क्या मामला था?
मामला था कि कैथल में किसी के साथ मारपीट की, और जबकि कोई मारपीट नहीं हुई थी। उसके बाद ये मेरे को कैथल पुलिस और पंचकूला पुलिस, दो दो पुलिस थाने की उठा के ले गई और मेरे को वहाँ जाके एक दिलीप सिंह डीएसपी था, उसने टॉर्चर करना शुरू किया, या तो Khattar साहब के खिलाफ बोलना शुरू कर दे, नहीं तेरा दिक्कत आएगी, तेरे को रेप केस में फंसा देंगे। इन्होंने एडिटिंग करके मेरे को दिखाई। मैं क्या शर्म आनी चाहिए, मेरा कैथल में पता करो। कैथल में इन्होंने ट्राई किया तो लगा कि नहीं, ROCKY MITTAL करेक्टर लेस नहीं है। फिर रात को जब मेरे को हवालात में डाल दिया, क्योंकि अगले दिन उन्होंने कोर्ट में पेश करना था, उन्होंने रिमांड में मांगा था तीन दिन के लिए। तो जब मैं हवालात में बंद था तो कुलवंत आया, कोई डीएसपी उस टाइम का, उसने दारू पी रखी थी और आग बबूला हो गया, लड़ाई करने की कोशिश करी उसने, तो उसका बस नहीं चला, वो तो दूसरे पुलिस वाले भाग कर आए, वरना उस टाइम गोली भी चला सकता था और गोली भी मार सकता था, सिर्फ नंबर बनाने के चक्कर में। इन लोगों ने जिस टाइम मेरे को बोले जिसने बत्ती चोरी की है जयपुर, ये जयपुर मेरे को उठा के ले गए। वो एस एच ओ भी और जो साथ में पुलिस वाले वो डर गए कि हो सकता है कि तुम्हारे को एक्सीडेंट में मरवा दिया जाए। वो भी बेचारे रास्ता बदल बदल के लेके गए। फिर वो आया, जब मेरे को कोर्ट ने सुनाया कि चौदह दिन इनको जेल में डाल दो। जब जेल के अंदर गए, जो एस एच ओ था उस टाइम का शिव, शिव कुमार सिटी एस एच ओ था, उसने गाड़ी पहले बाहर रोकी, सारे पुलिस वालों को उतार दिया। ये मैं पहली बार आपके चैनल को बता रहा हूँ। पाँच मिनट तक गाड़ी रुकी गई। उसने मेरे को तरह तरह की वीडियो बनाई कि ऐसी एडिट कर रही है, तेरे को कभी भी डाल देंगे। मैं बोला कि मैं कभी गलत नहीं हूँ। कहता इस साल के लिए भी आपको दस साल लग जाएंगे साबित करने में, आप असली हो कि नकली हो, हम आपका वो हल करेंगे। तो मैंने बोला जो आपसे बनता करिए। तो फिर मैं हाई कोर्ट में गया, इक्कीस दिन के बाद मेरी जमानत हुई। उस टाइम के प्रधानमंत्री मोदी जी ने सपोर्ट की, हाई कोर्ट ने सपोर्ट करी, मैं बाहर आया। उसके बाद मेरी हालात ये थी, एक दिन मैं बाहर खड़ा तो मेरी मैडम मेरे पास आके खड़ी हो गई। मैंने बोला जाइए कोई देख लेगा। कहता क्या बात? अरे मैं क्या कोई देख लेगा, फोटो खींच लेगा। कहता मैं तेरी पत्नी हूँ। मैं क्या इसी बात को साबित करने मेरे कई साल लग जाएंगे कि तू मेरी पत्नी मेरे पास खड़ी है। BJP वाले ने किसी ने फोटो कर लिया और कलेश पैदा हो जाएगा। इतना लोगों में इनमें वो था, सारा दिन मेरे आगे सीआईडी घूमती रहती थी और मेरे को इतनी पुलिस पकड़ के लेके गई। आज तक जितने भी व्यापारियों पे गोलियां चलती हैं, फिरौतियां मांगते हैं, आज तक एक क्रिमिनल नहीं पकड़ा गया। एक ROCKY MITTAL को दो दो जिलों की पुलिस पकड़ के लेके गई। क्यों? दाऊद था मैं या मैं डॉन था? चौदह साल तक तुम्हारा काम किया। इसी बात का गम था उसको कि ROCKY MITTAL मोदी के गीत गाता है, मोदी भक्त लिखता है, मनोहर भक्त क्यों नहीं? और जब मोदी जी इस बात को नहीं समझेंगे तो ROCKY MITTAL इसके बारे में क्या करेगा?
नरेंद्र मोदी को आपने बताई ये बातें?
मैंने लेटर लिखा, उसके पीए को कॉल किया है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी को मैंने कॉल भी किया, लेटर भी लिखा है। मैंने प्रदेश के उसको जो हमारे अध्यक्ष है उसको मैंने लेटर दिया है, हार्ड कॉपी भी दी है, मेल भी किया है, नायब सिंह सैनी जी को भी मेल किया है मैंने। अब ये क्या स्टेप उठाते हो तो इनकी मर्जी है। मैंने पंद्रह दिन का नोटिस दिया कि मेरी सुनो, अब इनको जरूरत नहीं थी। अब भाई कोई न कोई तो कुछ तो करेंगे ना हम। और जिंदगी के अंदर मैंने इनसे कुछ नहीं लिया। यदि मेरे को पद पे रखा था श्री राजेश खुल्लर जी ने रखा था, और मैंने उसमें लेटर में साफ साफ लिखा है कि मैं ऐसा उनका मैं आभारी रहूंगा, तो इन्होंने तो कुछ दिया ही नहीं। यदि ये खुद लगाने वाले होते तो क्या मेरे को सस्पेंड करते? और उन लोगों के कहने से सस्पेंड किया जो हरियाणा के भी नहीं है। जब ये बातें करते थे हरियाणवी तो छोड़ो, इनको तो हिंदी भी नहीं आती थी जो वहाँ डिस्कस करते थे हरियाणा के बारे में, हरियाणा की उन्नति कैसे होगी? तो आप कहीं चले जाओ हरियाणा के, मैंने तो ईमानदारी के गीत गाए थे, मेरे सामने भ्रष्टाचार होगा तो फिर मैं परमात्मा मुझे माफ़ कर देगा। जब मैंने इन्होंने जेल में डालने के बाद सवा साल लगातार मैं हरिद्वार गया गंगा जी में स्नान करने के, ताकि कुछ तो पाप कम हो। इतने पाप किए मैंने, झूठे गीत गाए और पछतावा हो रहा है क्योंकि लोगों को शर्म नहीं है, मुझे शर्म आती है।
तो कांग्रेस में जब आप आए तो आपने, या फिर मैं ये कहूँ कांग्रेस को जब आपने समर्थन दिया तो माफ़ी मांगी राहुल गांधी से या कांग्रेसियों से?
देखो, जब जो इंसान दो सौ, मैं चौदह साल किसी के खिलाफ बोलता हूँ और उसके बाद कोई एक्शन नहीं लेते, कोई स्टेटमेंट उनकी नहीं आती मेरे खिलाफ, कोई केस कुछ नहीं होता, तो ऐसे लोगों से फिर तो देखो माफ़ी मांगना बनता है। मुझे माफ़ करना राहुल मेरे भाई, नफरत फैलाई हमने तूने मिटाई, मुझे माफ़ करना राहुल मेरे भाई। मैंने गीत गाया और आज पूरे इंडिया के एक एक घर घर में चला गया, चाहे BJP का है चाहे कांग्रेस का, कोई भी है, हर बंदे ने उस दर्द को सुना। मैंने माफ़ी की गाना गाया है, माफ़ी देना ना देना वो राहुल गांधी जी का काम है, मेरा काम नहीं है। मैंने अपनी तरफ से एक मैसेज दिया है, क्लियर किया है। लेटर लिखता तो लोगों को नहीं पता लगता, ये सार्वजनिक मैंने सॉरी फील किया है। बाकी अब जब उनके सुना, जब भारत जोड़ो यात्रा थी, जब बोला कि पहले वाला राहुल गांधी मर गया अब नया है, तो उनके बाद प्रभावित हुए। और मेरी किसी से कोई लड़ाई तो है नहीं, मैं तो हरियाणा के हितों की लड़ाई लड़ रहा हूँ। हरियाणा में आज कांग्रेस की जरूरत है, इसलिए मैं कांग्रेस का प्रचार कर रहा हूँ। कोई ज्वाइन नहीं कर रहा, कोई मैं इनसे टिकट नहीं मांग रहा, कोई मुझे पद की भूख नहीं है। सिर्फ एक ही है कि हरियाणा के अंदर बदलाव हो, ताकि हरियाणा की जो विकास की गाड़ी नीचे उतर गई है वो दोबारा से पटरी पे आए।
अब क्या आप, मैं ये कहूँ कि अब जो खेमे चुनते हैं उनमें मैं ये कहूँ कि आप खेमा चंद्रमोहन बिश्नोई साहब का, सुरजेवाला साहब का, इन्हीं में रहेंगे?
<laughs> पहले खेमों के कारण ही तो मार खाई है। वहाँ सीएम हाउस में भी दो खेमे थे, एक खुल्लर साहब का खेमा, एक नीरज दफ्तवार का खेमा। मैं खुल्लर साहब के खेमे में था, खेमे खुमे का मुझे पहले पता होता ना, मैं कभी खेमे में पड़ता ही ना। अब मैं मार खा चुका हूँ इन चीज़ों की, अब मैं खेमे खुमे में नहीं पड़ना चाहता। पहले गलती क्या थी, मैं सीधा मोदी जी के पास चला गया, नीचे वालों से संपर्क नहीं किया। अब की बार मैंने चेंज कर दिया, पहले मैं नीचे आया, मैंने श्री चंद्रमोहन जी से बात की, इनके पास आया, मेरे मित्र थे ये, इनको समर्थन दिया। फिर हमारे रणदीप सिंह सुरजेवाला को दिया। मैं दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा के लिए भी गाना गाया मैंने। मैं अब कोई खेमेबाजी में नहीं पढ़ना चाहता, मैं कांग्रेस के साथ हूँ। मुझे खेमेबाजी क्या होती है मुझे पता ही नहीं है, मैं भूल गया उन बातों को। मैंने क्या मतलब है, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैं कोई पार्टी से कोई मतलब नहीं है, मेरे को कोई खेमेबाजी से मतलब नहीं है। मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, पूरी कांग्रेस को कर रहा हूँ।
ये, ये किस तरह की ज़रूरत आपको लगी कांग्रेस की? क्या BJP राज में जो काम गिनवाए जा रहे हैं BJP नेताओं की ओर से, क्या उनसे आप इत्तेफाक नहीं रखते?
कौन से काम गिनवाए जा रहे हैं?
कि उन्होंने किसानों की आय दोगुनी की, अब रोजगार दिए युवाओं को, चौतरफा विकास किया।
मैं किसान भी हूँ, मैं आड़ती भी हूँ। कौन सी दोगुनी कर दी? कौन सी सब्सिडी मिलती है? क्या मिलता है किसान को? आप कभी सब्जी मंडी जाना, जब सीजन होता है तो शिमला मिर्च आपको दो रुपये किलो मिलेगी, आलू एक दो रुपये किलो रुड़ता मिलता है, तो क्या वो डबल आय हो गई है?
लाडवा साइड में, शाहबाद साइड में इतना आलू लगता है, कई लोग तो आलू की फसल करना ही छोड़ गए। क्या उनको डबल मिलता है? उनको क्या पता, जब किसान कोई ठेके पे ज़मीन लेता है, पचास पचपन हज़ार साठ हज़ार तक का ठेका होता है, उसको पूछो फसल कितने की होती है, उसको सारी फसल का खर्चा करने के बाद बचता क्या है? किसने बोला डबल है? जब डबल होती तो क्या किसान भूखा मरता? क्या किसान कर्जा लेता? उल्टा कर्जा लोगों को देता। ये तो बड़ा ईजी है कहना, हर बंदा कहते कि मैंने डबल कर दिया। इनसे पूछो, व्यापारियों पे इतनी फिरौतियां मांगी गई, इतनी गोलियां चली, इतने मर्डर हुए, किसी की सुरक्षा की बात भी करी है? मैंने कई दिन पहले रणदीप सिंह सुरजेवाले को भी कहता देखा, चंद्रमोहन जी को भी कहते देखा, मैंने दीपेंद्र हुड्डा को भी कहते देखा, भाई गुंडे बदमाश जितने भी हैं चार तारीख से पहले पहले हरियाणा छोड़ दो, नहीं तुम्हारी खैर नहीं। BJP की तो आज किसी लीडर ने बोला नहीं। हमारे व्यापारियों के, मैं अग्रवाल समाज से बिलोंग करता हूँ, हमारे आठ विधायक हैं, एक सांसद है, उनके सामने सरेआम लाडवा में गोली चली, कुरुक्षेत्र में चली, सांपड़ा में चली, बहादुरगढ़, गोहाना कहाँ नहीं चली। आज तक उन्होंने एक शब्द तक नहीं बोला। इतना डर और भय। समाज तो उनको इसलिए वोट देता है ना कि हमारे समाज का कोई नुमाइंदा बनेगा। फिर आठ बनाने का फायदा क्या है? फिर तो अस्सी भी बना लो तो भी समस्या का समाधान नहीं होगा। मैं तो कहूँ जात पात से ऊपर उठकर ऐसे लीडर को वोट देनी चाहिए जो दबंग और जो आपकी समस्याओं का समाधान करे। ये जात पात का जो चैप्टर है क्लोज कर देना चाहिए। और जात पात का चैप्टर तो वहीं क्लोज हो गया जब अभी दो महीने पहले आई किरण चौधरी जी को राज्यसभा में भेज दिया। किसी ब्राह्मण को तो नहीं भेजा, किसी बनिया को तो नहीं भेजा। जो बैकवर्ड की बात करते हैं ना कि बैकवर्ड हमारे साथ है, बैकवर्ड में तो नाई भी आते हैं, धोबी भी आते हैं, कुम्हार भी आते हैं, सुमान सुनार भी आते हैं, लोहार भी आते हैं, गडरी भी आते हैं, कंबोज भी आते हैं। इनके बारे में कभी सोचा है? कभी राज्यसभा भेजा है? कोई टिकट देते हो? पूछिए इनसे। किसी यादव यादव जाति को भेजा? किसी गुज्जर समाज को भेजा? जिनके खिलाफ तुम नफरत फैलाते हो, फिर जाट नॉन जाट करोगे और फिर लोगों को क्या अंधे हैं लोग? इनसे पूछो दुष्यंत चौटाला जी कौन थे, रणजीत चौटाला जी कौन थे, जेपी दलाल जी कौन थे, कमलेश ढांडा जी, महिपाल ढांडा जी, देवेंद्र बबली जी, ये कौन है? सुभाष बराला जी, अब किरण चौधरी जी कौन है? ये जनता को गुमराह करना बंद करो। कोई जाति पाति के चैप्टर नहीं, सारे ऊपर एक ही होते हैं। दिन में हंसेंगे, एक दूसरे का जात पात का जहर फैलाएंगे, शाम को इकट्ठे पैग लगाएंगे। ये ऐसा जात पात का जहर बंद होना चाहिए। अच्छे लोगों को चुन के लेके आओ। इसी चक्कर में चंद्रमोहन जी पिछली बार थोड़ी वोटों से रह गए, रणदीप सिंह सुरजेवाला जी भी रह गए। इन लोगों को सोचना चाहिए कि कितने बड़े लेवल के नेता हैं और इनके सामने जो चुनाव लड़के आए हैं उनकी बातें सुनिए कि मेरी तो चलती ही नहीं है, मेरा तो ये नहीं होता, उन्होंने किया क्या है। आप इन चीज़ों को छोड़कर उस चीज़ को देखें कि विकास कौन कराएगा, फिर देखना हरियाणा का तभी उद्धार होगा, तभी हरियाणा तरक्की करेगा। और जात पात के नाम पे आप लोगों ने दस साल यूं ही खराब कर दिए।
अच्छा, जब आप BJP के लिए गीत गाते थे, लोगों के क्या रिएक्शन होते थे? आपके पास आते थे ऐसे बोलने के आपने तो कमाल कर दिया, बहुत अच्छा गाया, इस तरह से?
वो तो अब भी कह रहे हैं, वो तो BJP वाले भी कह रहे हैं अंदर खाते, जितने CONGRESS वालों के कॉल नहीं आए इससे ज़्यादा कॉल BJP वालों के आ रहे हैं। जब मैंने राहुल गांधी का गाना रिलीज हुआ, वायरल इतना हो गया पूरे इंडिया में एकदम, तो BJP वाले कह रहे हैं कि तुम ठीक कह रहे हो। पहली बार ऐसा हुआ कि किसी भी एक भी व्यक्ति ने मेरे को ये नहीं बोला तेरा गलत डिसीजन है। हर व्यक्ति कहता है तेरा डिसीजन एकदम सही है।
तो नए गाने कब तक आएंगे आपके और भी?
अभी एक, ए, ए, रणदीप सिंह सुरजेवाला जी का गीत आ गया, अभी उसका आएगा, राहुल गांधी जी का आ गया, एक और आने वाला है, एक चंद्रमोहन जी का आएगा और एक भूपेंद्र हुड्डा जी का आएगा।
हम्म, कोई सुनाना चाहिए इस समय हम?
चंद्रमोहन जी का सुनाऊं क्या?
हाँ, जो, जो आपका मन करे जो।
पहले राहुल गांधी जी का आया, मुझे माफ करना राहुल मेरे भाई, नफरत फैलाई हमने तूने मिटाई, मुझे माफ करना राहुल मेरे भाई। फिर सुरजेवाले का आया है, हो रखवाड़ा सुरजेवाला कैथल की डिमांड है, काम करने में सुरजेवाला भाइयों एक ब्रांड है। फिर हमारे चंद्रमोहन जी का गाना है, CONGRESS लाओ भाजपा हटाओ वरना हाल बेहाल है, काम करने में चंद्रमोहन दूसरा भजन लाल है। क्योंकि काम जो पंचकूला में भजन लाल जी ने किया है ना, दूसरा भजन लाल यही है। कोई बेटा नहीं चाहेगा कि अपने बाप की विरासत खराब करे, इसलिए वो जो भी काम करेंगे अपने बाप को देख के करेंगे, आपके बाप के कामों को देख के करेंगे, क्योंकि उनके नाम से ये जाना जाता है। और अभी एक गाना आएगा मेरा भूपेंद्र हुड्डा जी का, उसका है का, वो है सबको धूल चटा हुड्डा आएंगे डंके की चोट पे। वो जैसे मेरा मोदी जी का आया था, मोदी आएंगे डंके की चोट पे।
तो ये तकरीबन दो ढाई वर्ष बाद आपके फैन जो है वो आपको दोबारा मंच पे देखेंगे, दोबारा गाते हुए देखेंगे। शांत थे आप इन?
नहीं नहीं, लगातार काम तो मैं कर ही रहा था। अभी पीछे दिसंबर में मैं काम राजस्थान में करके आया हूँ मोदी जी के लिए, उससे पहले मैंने उत्तराखंड में किया, यूपी में किया, काम इनके लिए लगातार कर। मैंने बोला था ना, फरी का गधा मिला हुआ था, लगे रहो लगे रहो लगे रहो, काम ये ना बोलो। मेरे देखो मैं कितना एक बेवकूफ़ था, चार साल पहले मेरे को जेल में डाल दिया, उसके बाद भी काम कर रहे थे, इससे पर वफादारी क्या निभाऊंगा मैं? ऐसी तो वफादारी मुझे लगता नहीं दुनिया में किसी ने निभाई। और जब मैंने पार्टी छोड़ी तो भी पंद्रह दिन का नोटिस दिया कि मेरी सुन लो, लेकिन Khattar साहब के दिमाग में एक ही बात थी कि इसको बर्बाद करना है। बर्बाद ये तो जनता करती है, परमात्मा करता है, कोई इंसान किसी को नहीं मार सकता, इंसान भगवान नहीं बन सकता। उसकी गलतफहमी थी। और चार अक्टूबर को जब रिजल्ट आएगा तो गलतफहमी दूर हो जाएगी। Khattar साहब की पब्लिसिटी में दम है कि ROCKY MITTAL की दम है, उसकी में दम होगा तो जीत जाएगा, यदि दम नहीं है तो हार जाएगा।
बहुत शुक्रिया भाई बातचीत के लिए। अब ROCKY MITTAL साहब को आपने सुना। अब इस बातचीत को लेकर आपका क्या कुछ कहना है हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। आपके भी कोई सवाल हो तो वो भी हमें भेजें, इनसे हम दोबारा मुखातिब होंगे।